सो हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वेस्टइंडीज और इंग्लैंड के बीच में जो तीसरा ओडीआई मैच खेला जाएगा उसके बारे में। और ये वाला मैच ना सिंपली 6 नवंबर को रात साढ़े ग्यारह बजे खेला जाएगा। और ये वाला मैच ना simply Kensington Oval Bridgetown Stadium Barbados में खेला जाएगा, यानी कि वेस्टइंडीज में खेला जाएगा। अगर आप भी इस मैच में टीम बना करके स्मॉल लीग और मेगा ग्रैंड लीग में अच्छा खासा विनिंग करना चाहते हो ना, तो ये वीडियो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि दोनों टीम से कौन-कौन ऐसा खिलाड़ी है जो इस मैच में आपको एक बेहतरीन परफॉर्म करके देगा, और इस मैच में ना सिंपली दोनों टीम से कौन-कौन ऐसा खिलाड़ी है जिसका सिलेक्शन आपको काफी कम दिखेगा, लेकिन एक्चुअल में वही खिलाड़ी आपको इस मैच में ना मेगा लीग में रैंक वन दिला करके आपको करोड़ों में विनिंग कराएगा। और दोनों टीम से कौन-कौन ऐसा खिलाड़ी है जो कैप्टन और वाइस कैप्टन का सबसे बेहतरीन कंटेंडर बनेगा। और मैं आपको लास्ट में इस मैच के बारे में मैं आपको टीम बना करके भी दिखाऊंगा, जिससे आपको आइडिया होगा कि इस मैच में आपको टीम कैसे बनाना है। यानी अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया ना, जिसके बाद आपका जो टीम बनेगा ना, यानी सिंपली इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो टीम बनेगा ना, उस टीम से आप किसी को भी हरा सकते हो। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब यहां पर सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको हमारा जो टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल है ना, उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। समझ में आ चुका है। अब यहां पर आपको ज्वाइन क्यों करना है, सबसे पहले आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल दोनों में आपको ज्वाइन करके रखना है। समझ में आ चुका है ना। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि वहीं पर मैं आपको टॉस के बाद और लाइनअप आने के बाद ना सिंपली स्मॉल लीग का विनिंग टीम देता हूं कैप्टन और वाइस कैप्टन के साथ में, सिंपली मेगा जीएल का विनिंग टीम देता हूं कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ में। हर एक चीज आपको वहीं पर मिलेगा, एकदम फ्री है, तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन करके रख लेना, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अब यहां पर सिंपली बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो जैसा मैंने बोला ये वाला मैच कहां पर खेला जाएगा, बारबाडोस में खेला जाएगा, जहां पर पता होगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल मैच खेला गया था इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में, लेकिन वो क्या था, सिंपली टी ट्वेंटी मैच था। अब यहां पर देखोगे ना तो सिंपली यहां पर मैं आपको तीन मैच का एग्जाम्पल के द्वारा समझाऊंगा। सबसे पहले ये वाला मैच देखो, वेस्टइंडीज और इंग्लैंड के बीच में ही 9 दिसंबर 2023 को खेला गया था। उसके बाद ये वाला भी मैच देख सकते हो, वेस्टइंडीज और इंडिया के बीच में 2023 को खेला गया। ये वाला मैच 27 जुलाई को खेला गया था 2023 को वेस्टइंडीज और इंडिया के बीच में। अगर आप इन तीनों मैच को ध्यान से ऑब्जर्व करोगे ना तो आपको एक चीज पता चलेगा कि रन आपको काफी कम बनता हुआ दिखेगा ओडीआई मैच के हिसाब से। यहां पर देखोगे ना तो मात्र 206 रन बना, यहां पर एक इक्यासी रन बना करके ऑल आउट हो गया टीम इंडिया। उसके बाद यहाँ पर वेस्ट इंडीज मात्र 114 रन बना करके ऑल आउट हो गया, यानी कि रन आपको काफी कम बनता हुआ दिखेगा। समझ में आ चुका है ना। अब यहाँ पर देखोगे ना तो जो टीम पहले बैटिंग कर रहा है ना उसका विकेट ना सिंपली काफी ज्यादा गिर रहा है। यहाँ पर देखो इंग्लैंड पहले बैटिंग किया, इसका टोटल 9 विकेट गिरा है। यहाँ पर इंडिया पहले बैटिंग किया, ये सिंपली ऑल आउट हो गया, 10 विकेट गिर गया। यहाँ पर वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग किया, इसका भी 10 विकेट गिरा है, आसानी से देख सकते हो। यानी जो टीम पहले बैटिंग करेगा ना, एक तो यहाँ पर स्कोर करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है और जो टीम पहले बैटिंग करेगा सिंपली उसका विकेट पक्का गिरेगा, कम से कम 8, 9 या 10 विकेट। समझ में आ चुका है ना, या फिर ऑल आउट भी हो सकता है। अब देखोगे विकेट किसको मिल रहा है, तो इस मैच में ना फास्टर बॉलर को टोटल 10 विकेट मिला है, स्पिनर को मात्र 4 विकेट, वो भी सेकेंड इनिंग में। इस मैच में फास्टर को टोटल 9 विकेट, स्पिनर को 5 विकेट मिला है टोटल दोनों इनिंग मिला करके। इस मैच में फास्टर को 4 विकेट, स्पिनर को 10 विकेट मिला है दोनों इनिंग को मिला करके। यानी अगर आप ओवरऑल देखोगे ना तो सिंपली फर्स्ट इनिंग में ना टोटल 28 विकेट गिरा है, जिसमें से 17 विकेट फास्टर को मिला है और 11 विकेट स्पिनर को मिला है। यानी जो क्वालिटी स्पिनर बॉलर होता है ना उसको यहां पर विकेट मिलता है फर्स्ट इनिंग में। कौन सा बॉलर लेना है आगे मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद सेकेंड इनिंग में देखोगे ना तो इन तीनों मैच को मिलाकर के सेकेंड इनिंग में मात्र 14 विकेट गिरा है, जिसमें से 6 विकेट फास्टर और 8 विकेट स्पिनर। यानी कि सिंपली फर्स्ट इनिंग में जो टीम बैटिंग करता है उसका विकेट काफी ज्यादा गिरता है। समझ में आ चुका है, आप आसानी से आइडिया लगा सकते हो। तो यहां पर आपको इस प्रकार से पिच देखने को मिलेगा। यहां पर सिंपली अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो सिंपली आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना और मुझे प्यार देने के लिए, मुझे मोटिवेट करने के लिए वीडियो को एक लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट कर देना, क्योंकि आप सभी को पता होगा वीडियो बनाने में काफी ज्यादा मेहनत लगता है। मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूं, तो मैं बस आप लोगों से एक ही चीज मांगता हूं, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना, वीडियो को एक लाइक कर देना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना वीडियो के बारे में। अब यहां पर सबसे पहले बात करते हैं वेस्ट इंडीज का पॉसिबल प्लेइंग 11 के बारे में, यानी जो इस मैच में हो सकता है। तो सिंपली ब्रेंडन किंग और यहां पर इवन लुइस आपको ओपनिंग करता हुआ दिखेगा फिर से। उसके बाद केसी कार्टी नंबर 3 पर, उसके बाद कैप्टन साई होप दिखेगा, उसके बाद Sherfane Rutherford, Shimron Hetmyer, Roston Chase, उसके बाद आपको यहां पर दिखेगा मैथ्यू फोर्डे, उसके बाद गुडाकेश मोटी, जे सिल्स और समार जोसेफ आपको दिखेगा। तो ये रहेगा सिंपली वेस्ट इंडीज का पॉसिबल प्लेइंग 11। अगर इसमें कोई भी चेंजिंग होता है तो मैंने बता दिया ना, टॉस के बाद और लाइनअप आने के बाद आपको टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल में आपको मिल जाएगा। अब यहां पर देखो इंपॉर्टेंट आपके लिए कौन बनेगा, किसको लेना है, किसको ड्रॉप करके चलना है। सबसे पहले अगर ब्रेंडन किंग के बारे में देखोगे ना तो इसका रिकॉर्ड देखो, पिछले मैच में 7 रन, उससे पहले 30 रन, 16 16 14 1 17 35 0 5, यानी उतना कोई खास परफॉर्मेंस अभी आपको नहीं दिखेगा ओडीआई मैच में, आसानी से देख सकते हो।
इंग्लैंड के सामने दो मैच खेला, एक में सात रन, एक में तीस रन का पारी खेला है, आप सभी को पता होगा। और यहाँ पर ना इंग्लैंड के सामने इसका रिकॉर्ड उतना ज्यादा सही नहीं है और ना ही इस वेन्यू पर, तो मैं सिंपली इसको ड्रॉप करके चलूंगा, उतना कोई खास प्लेयर नहीं है। और यहाँ पर नीचे में देखोगे ना तो इवन लुइस आपको दिखेगा, पिछले मैच में चार रन, उससे पहले चौरानवे, यहाँ पर एक सौ दो, यहाँ पर पचपन, यहाँ पर एक सौ तीन। तो मेगा जीएल का एक बेहतरीन ऑप्शन बनेगा बैटिंग वाले सेक्शन में इवन लुइस, इसको ट्राई करके चलना, क्योंकि इवन लुइस एक ऐसा बैट्समैन है ना, सिंपली अगर चलेगा तो आपको अच्छा खासा पॉइंट देगा, अगर नहीं चलेगा तो सिंपली तुरंत आउट हो जाएगा। आप आसानी से देख सकते हो इसका रिकॉर्ड को देख करके। नीचे में आपको दिखेगा केसी कार्टी, इसका रिकॉर्ड देखो पिछले मैच में इकहत्तर रन का पारी खेला था इंग्लैंड के सामने, यहां पर उन्नीस रन दिखेगा, सैंतीस रन दिखेगा, चालीस रन, अट्ठासी रन, पचास रन, यानी वेन्यू पर इसका रिकॉर्ड काफी सही दिखेगा क्योंकि होम ग्राउंड है तो वेन्यू पर इसका परफॉर्मेंस काफी सही रहता है। रिसेंट में उतना खास नहीं दिखेगा, लेकिन इसका सिलेक्शन आपको ज्यादा दिखेगा क्योंकि पिछले मैच में इकहत्तर रन का पारी खेल करके आ रहा है। समझ में आ चुका है ना? तो अगर लेना चाहते हो तो डेफिनेटली आप ट्राई करके चलना, मैं फिलहाल के लिए इसको लेकर के चलूंगा। नीचे में आपको दिखेगा सही होप, पिछले मैच में एक सौ सत्रह रन, उससे पहले छह रन, बाईस रन, पांच पांच उनतीस, उसके बाद इधर आपको उतना खास नहीं दिखेगा, यहां पर अड़सठ रन, एक सौ नौ रन दिखेगा। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए बनेगा क्योंकि इसका रिकॉर्ड भी इंग्लैंड के सामने काफी बेहतरीन है, इसको लेकर के चलना और कैप्टन है तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा। नीचे में दिखेगा सरफेन रदरफोर्ड, पिछले मैच में चौवन रन प्लस एक विकेट, उससे पहले पचास रन प्लस एक विकेट, अस्सी रन, चौहत्तर रन, तीन रन। रिसेंट फॉर्म आपको काफी सही दिखेगा। और ये जो आपका चौवन जीरो विकेट पचास एक विकेट है ना, वो इंग्लैंड के सामने ही है पहला और दूसरा ओडीआई मैच में। समझ में आ चुका है? तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेगा रदरफोर्ड, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, इसको लेकर के चलना अपने टीम में। सिमरन हेटमायर दिखेगा, कोई खास रिकॉर्ड इसका नहीं दिखेगा, चौबीस बारह जीरो बत्तीस तीन बासठ पांच उन्नीस, उतना कोई खास इसका रिकॉर्ड नहीं है, मैं इसको ड्रॉप करके चलूंगा। उसके बाद यहां पर दिखेगा रोस्टन चेस, बीस रन एक विकेट, जीरो विकेट एक विकेट, आठ रन एक विकेट, तैंतीस रन जीरो विकेट, मैं सिंपली अभी के लिए इसको ड्रॉप करके चलूंगा। अगर आपको सिंपली रोस्टन चेस को लेना है ना तो ऊपर से आप यहां पर इवन लुइस को, केसी कार्टी को या यहां पर साई होप को ड्रॉप करके आप रोस्टन चेस को ट्राई कर सकते हो, खास करके मेगा जीएल में। यहां पर देखिएगा मैथ्यू फोर्डे, इसका रिकॉर्ड काफी बेहतरीन दिखेगा, पिछले मैच में तेईस रन तीन wicket, दो wicket, zero wicket, zero wicket, एक एक तीन जीरो। अगर पहले बॉलिंग किया डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेगा, सेकंड बॉलिंग में उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा। गुडाकेश मोटी दिखेगा जीरो विकेट पिछले मैच में, उससे पहले चार जीरो एक तीन जीरो तीन एक जीरो, यानी ये दोनों इनिंग में इंपॉर्टेंट है क्योंकि वेन्यू पर काफी सही परफॉर्म करता है और इंग्लैंड के सामने इसका रिकॉर्ड काफी बेहतरीन है, तो इसको दोनों इनिंग में ट्राई करके चलना। जे सिल्स आपको देखेगा पिछले मैच में उतना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं किया, जीरो विकेट, उसके बाद दो wicket, zero wicket, zero wicket, मैं सिंपली इसको ड्रॉप करके चलूंगा अपने टीम से, इसका रिकॉर्ड उतना कोई खास आपको नहीं दिखेगा। यहां पर देखिएगा समार जोसेफ, जो पिछले मैच में अल्जरी जोसेफ की जगह पर खेला था, पिछले मैच में एक विकेट निकाला, उसके बाद दो विकेट, उसके बाद जीरो विकेट। अगर पहले बॉलिंग किया उस कंडीशन में इंपॉर्टेंट बनेगा, खास करके मेगा जीएल में, सेकंड बॉलिंग में उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा। तो ये था वेस्ट इंडीज का पॉसिबल प्लेइंग इलेवन और उसका रिकॉर्ड किसको लेना है किसको ड्रॉप करना है ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है, समझ में आ चुका है। अब यहां पर सिंपली बात करते हैं इंग्लैंड का पॉसिबल प्लेइंग 11 के बारे में, किसको आपको लेना है किसको ड्रॉप करना है अभी आपको पता चलेगा। तो सिंपली फिलिप सॉल्ट और Will Jacks आपको ओपनिंग करता हुआ दिखेगा, जे कॉक्स दिखेगा, जे बेथेल दिखेगा, लियाम लिविंगस्टन, डी मॉल्सी दिखेगा, समझ में आ चुका है ना, मोस्टली है। उसके बाद Sam Curran, Adil Rashid, Jofra Archer, S Mahmood और जे टर्नर दिखेगा। अब देखो इंपॉर्टेंट कौन बनेगा, किसको लेना है किसको ड्रॉप करके चलना है। फिलिप सॉल्ट दिखेगा पिछले मैच में उनसठ रन, उसके बाद अट्ठारह, पैंतालीस, बाईस, यहाँ पर बारह, यहाँ पर सत्रह, यहाँ पर पैंतालीस दिखेगा। फिलिप सॉल्ट डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, लेकिन किस कंडीशन में, अगर इंग्लैंड सेकंड इनिंग में बैटिंग किया उस कंडीशन में। अगर फर्स्ट बैटिंग करेगा तो थोड़ा सा रिस्की रहेगा, फ्लॉप होने का चांस काफी ज्यादा रहेगा, लेकिन सेकंड बैटिंग किया उस कंडीशन में इंपॉर्टेंट बनेगा। ओके, नीचे में Will Jacks आपको दिखेगा पिछले मैच में बारह, उससे पहले उन्नीस, यानी दोनों मैच में भी अभी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं किया है, लेकिन देखोगे ना तो बीच बीच में आपको चौरासी, बासठ, तिहत्तर, यानी जिस दिन चलेगा ना आपको एक बेहतरीन पारी खेल करके देगा, कैप्टेंसी का पारी खेल करके दे, दे सकता है। Will Jacks ऐसा खिलाड़ी है, समझ में आ चुका है। तो रिस्क लेना है तो डेफिनेटली इसको ट्राई करना, और प्लस में कभी कभी ये बॉलिंग भी करता है दो से तीन ओवर, तो ध्यान देना। उसके बाद जे कॉक्स दिखेगा, उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा, मैं इसको ड्रॉप करके चलूंगा। जे बेथल एक ट्रंप बन सकता है, पिछले मैच में पचपन रन, उसके पहले सत्ताईस, तेरह, बारह, पच्चीस, पैंतीस दिखेगा, तो ट्रंप वाले सेक्शन में इसको आप ऐड कर सकते हो अपने टीम में किसी बड़े प्लेयर को ड्रॉप करके, जैसे कि फिलिप सॉल्ट, Will Jacks को ड्रॉप करके जे बेथेल को ट्राई करना। नीचे में कैप्टन लियाम लिविंगस्टन दिखेगा, पिछले मैच में 124 रन एक विकेट, उससे पहले 48 रन एक विकेट, जीरो बासठ रन, 33 रन प्लस एक विकेट, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, यहां तक कि कैप्टन का सबसे बेहतरीन ऑप्शन बनेगा इस मैच में। उसके बाद आपको देखिएगा मोस्टली उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा आपके लिए, क्योंकि उतना भी बॉलिंग भी नहीं कर रहा है और दोनों मैच में कोई खास परफॉर्मेंस किया नहीं है। सैम करन दिखेगा, ओडीआई में उतना ज्यादा कंसिस्टेंट नहीं रहता है, खास करके बॉलिंग से, ठीक है, बैटिंग से आपको परफॉर्म करके देगा, जैसे कि पिछले मैच में बावन रन जीरो विकेट, सैंतीस रन जीरो विकेट, बारह रन जीरो विकेट, तो सैम करन इंपॉर्टेंट बन जाएगा क्योंकि इसका सिलेक्शन काफी ज्यादा रहेगा, आपके हर एक ओपोनेंट के टीम में रहेगा, तो आपको भी लेकर के चलना पड़ेगा, समझ में आ चुका है ना, क्योंकि एक तो बैटिंग भी करेगा प्लस में कम से कम आठ या सात ओवर का बॉलिंग भी करेगा, तो इंपॉर्टेंट तो बन ही जाएगा। यहां पर देखो आदिल राशिद दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले मैच में दो विकेट निकाल करके आ रहा है, लेकिन अगर सेकंड बॉलिंग किया ना तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाएगा, ठीक है। फर्स्ट बॉलिंग में थोड़ा सा एवरेज ऑप्शन बनेगा, लेकिन सेकंड बॉलिंग में इंपॉर्टेंट है। जोफ्रा आर्चर दिखेगा, नीचे में एस महमूद दिखेगा और जे टर्नर दिखेगा। इन तीन में से किसी दो को आप ट्राई कर सकते हो अगर इंग्लैंड पहले बैटिंग किया उस कंडीशन में, समझ में आ चुका है, क्योंकि सॉरी पहले बॉलिंग किया उस कंडीशन में, अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग करेगा ना तो सिंपली आप जोफ्रा आर्चर, एस महमूद और जे टर्नर में से किसी दो को ट्राई करके चलना, क्योंकि वेस्ट इंडीज उस कंडीशन में क्या करेगा, पहले बैटिंग करेगा। और मैंने क्या बोला कि अगर जो टीम यहां पर पहले बैटिंग करता है उसका सिंपली ज्यादा विकेट गिरता है, तो उस कंडीशन में जोफ्रा आर्चर, एस महमूद और जे टर्नर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। रिकॉर्ड भी आपको काफी सही दिखेगा, इन तीनों का आप आसानी से देख सकते हो, लेकिन सेकेंड बॉलिंग में थोड़ा सा एवरेज ऑप्शन बनेगा। तो ये था इंग्लैंड का पॉसिबल प्लेइंग इलेवन और उसका रिकॉर्ड आप आसानी से देख सकते हो।
अब यहाँ पर सिंपली बात करते हैं टीम के बारे में। तो देख लो मैंने जो टीम बनाया है अपने बेसिस पर जो मैंने आपको अभी नॉलेज दिया है उसी नॉलेज को यूज करके, ऐसा नहीं है कि मैंने ऐसे ही टीम बना दिया हवा हवाई में, नहीं, जो मैं आपको नॉलेज देता हूं उसी नॉलेज को यूज करके मैंने टीम बनाया है। तो विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में आपको सही होप दिखेगा और फिलिप सॉल्ट दिखेगा। बैटिंग वाले सेक्शन में Sherfane Rutherford, Liam Livingstone, Evin Lewis दिखेगा और केसी कार्टी दिखेगा। नीचे में ऑलराउंडर वाले सेक्शन में सैम करन दिखेगा, Will Jacks दिखेगा और बॉलिंग वाले सेक्शन में आदिल राशिद, जी मोटी और यहां पर एम फोर्डे दिखेगा। समझ में आ चुका है? तो ये मेरा टीम है, आसानी से देख सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना है अभी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप यहां पर ना इंपॉर्टेंट पिक को समझ लो जो आपके लिए एक अदर गुड ऑप्शन बन सकता है। सबसे पहले यहाँ पर जो आपका ब्रेंडन किंग है ना, ये कभी भी परफॉर्मेंस करके दे सकता है क्योंकि ओपनिंग करेगा। प्लेयर में काबिलियत है लेकिन अभी इसका रिसेंट फॉर्म उतना सही नहीं है, तो इसको ट्राई करना है ना तो सिंपली कैसी कार्टी और इवन लुइस के जगह पर सिंपली आप ब्रेंडन किंग को ट्राई करना मेगा जीएल में। यहाँ पर मैंने बोला ना जे बेथल भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन बनेगा, इसको ट्राई करके चलना आसानी से फिलिप सॉल्ट और Will Jacks के जगह पर अगर आपको रिस्क लेना है तो। यहाँ पर रोस्टन चेस बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। और मैंने आपको यहाँ पर बता दिया था कि जोफ्रा आर्चर, ये टर्नर जब इंग्लैंड पहले बॉलिंग करेगा उस कंडीशन में इंपॉर्टेंट हो सकता है, उस कंडीशन में आदिल राशिद को ड्रॉप कर देना। यहां पर देखो अगर इस मैच में यह भी हो सकता है अल्जरी जोसेफ और समार जोसेफ, इन दोनों में से कोई एक आपको खेलता हुआ दिखेगा, तो जो भी खेलेगा पहले बॉलिंग में इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन दोनों में से कोई एक ही खेलेगा, जो भी खेलेगा वेस्ट इंडीज पहले बॉलिंग किया लेकर के चलना। अब देखो कैप्टन वाइस कैप्टन आपको किसको बनाना है उसके बारे में मैं आपको बताता हूं। तो सबसे सेफ ऑप्शन आपके लिए बनेगा लियाम लिविंगस्टन, ऑलरेडी आपको पता होगा सभी लोग इसी को बना करके चलेगा सी एंड वीसी। उसके बाद अगला ऑप्शन सर्फेन रदरफोर्ड है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। सही होप आपके लिए एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन बनेगा। यहां से फिलिप सॉल्ट सेकंड बैटिंग में सीबीसी ट्राई करना, यहां से Will Jacks पर रिस्क लेना है तो डेफिनेटली आप ट्राई करके चलना। तो ये मेरे लिए कुछ सी एंड वीसी का बेस्ट ऑप्शन बनेगा। तो यही था इस मैच का प्रिडिक्शन वीडियो और यही मेरा टीम है, लेकिन फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम आपको टॉस के बाद Telegram और व्हाट्सएप चैनल में ही मिलेगा, तो ज्वाइन करके रख लेना। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए, क्योंकि आपका एक लाइक ना मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है वीडियो को बनाने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।